हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज जो हम करने वाले हैं, आप देख भी सकते हैं स्क्रीन पे, हम cgl 2022 में जितने भी जो मेन आपका जो टीयर 2 था, जो मेन आपका एग्जाम था, उसमें जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं कंप्यूटर से, आज हम वो सभी क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। ऑल्दो ये क्वेश्चंस हम लोग अपनी क्लासेस में भी लास्ट में डाल चुके थे, हर क्लास के बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हमने डाले थे, सो that आपको कंसेप्ट जो है वो बहुत इजीली क्लियर हो जाए। लेकिन अभी हम लोग दोबारा से इन क्वेश्चंस को करने वाले हैं, तो that will be like a quick revision for you guys. तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने यूट्यूब पर आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट बना दी है, सो that आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आपको वीडियोस अलग से सर्च करनी ना पड़े। जैसे कंप्यूटर की प्लेलिस्ट है, Computer 2.0 जो आपका सेकंड वर्जन है, उसकी भी एक अलग प्लेलिस्ट बना दी गई है। और जितने भी एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जो लोग बहुत कंफ्यूज हैं कि हमने फर्स्ट वर्जन देख रखा है तो हमको सेकंड वर्जन देखना है क्या, तो ऐसा कंपलसरी नहीं है। अगर आपने फर्स्ट वर्जन देख रखा है, you only need to go through the PDFs of the second version once. यानी अगर आपने फर्स्ट वर्जन देख रखा है तो आप बस सेकंड वर्जन की पीडीएफ्स एक बार देख लेना, क्योंकि बेसिक कंसेप्ट वही है, हल्का सा डीप में कुछ समझा रखा है, कंसेप्ट को थोड़ा अलग तरीके से समझा रखा है, वो आप पीडीएफ्स पढ़ोगे आपको क्लियर हो जाएगा। और अगर कुछ ऐसा है नहीं समझ में आया तो प्रॉपर वही पोर्शन देख लीजिएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक कोई भी सेशन नहीं देखा तो Computer 2.0 आप देखो, उसमें सब कुछ है। तो ऐसा नहीं है अगर फर्स्ट देखा है तो सेकंड भी देखना है, only second version is enough. तो आप प्लेलिस्ट एक बार चेक कर सकते हैं। इसी के साथ SSC CGL CHSL 2023 के लिए बिल्कुल मतलब हमने एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, that too at a very reasonable price of rupees 99। इसके अंदर 30 टीयर 1 के मॉक्स हैं और 10 सेक्शनल टेस्ट हैं। तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि अभी आपकी जो प्रिपरेशन है आप कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं। इसी के साथ आप देख सकते हैं हमने करंट अफेयर्स की एक अलग प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें आपके हर मंथ के टॉप 100 करंट अफेयर्स जो हैं आपको मिल जाएंगे। तो आप बिल्कुल एक बार इनको देख सकते हैं। इकोनॉमिक्स है। इसी के साथ अगर आप जीएस का जो बैच है आप लेना चाहते हैं जिसमें आपकी physics, chemistry, bio and polity जिसमें बिल्कुल फ्री है, तो आप बिल्कुल हमारा कोर्स में, हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। rbe एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और आप बैच में एनरोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेकेंड मार्च के क्वेश्चंस की, जो सेकेंड मार्च की शिफ्ट में क्वेश्चंस आए थे उनकी। तो the very first question is dash, uh, dash displays a list of utility configure the computer system and install software and hardware. यानी वो कौन सी चीज है इन चारों ऑप्शंस में से जो एक सूची प्रदर्शित करता है जो कंप्यूटर सिस्टम को कॉन्फ़िगर करता है, यानी कंप्यूटर सिस्टम में क्या-क्या चीजें हैं, वो कैसे-कैसे काम कर रही हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर है और कौन-कौन से हमें इंस्टॉल करने हैं, या फिर अगर हमें किसी को अनइंस्टॉल भी करना है, किसी को हटाना भी है तो वो कहाँ से होता है। तो ये मैं आपको समझा भी चुकी हूँ। और वैसे मैं आपको बता भी दूं, ये काम करता है आपका कंट्रोल पैनल।
सी, इसके ना नाम में कंट्रोल है, तो दैट मीन्स जो पूरे कंप्यूटर में जितने भी चीजें आपने जोड़ रखी हैं, चाहे वो सॉफ्टवेयर हो चाहे वो हार्डवेयर हो, उसको कंट्रोल करे, that will be called control panel. Control panel में आप जाके किसी भी चीज को इंस्टॉल कर सकते हो, आ, किसी भी चीज को अनइंस्टॉल कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपको कोई नई डिवाइस आपने लगाई है, आपको प्रिंटर आपने लगाया, लेकिन अब तो प्रिंटर ऐसे आते हैं कि आपने लगाया वो कनेक्ट हो जाएगा और प्रिंट निकालने लगेगा। पहले जो प्रिंटर आते थे ऐसा होता था कि आपने प्रिंटर को कनेक्ट किया तो उनका एक ड्राइवर डालना पड़ता था कि वो ड्राइवर होगा, अभी भी आते हैं ऐसे, और तभी वो काम करेगा। तो वो सब कुछ हम कंट्रोल पैनल के थ्रू ही करते हैं। तो the correct answer will be control panel. Second question is, video graphics array connectors are those which connect the monitor to a computer's video card and has dash holes. Video graphics array connector वो होते हैं जो मॉनिटर को कंप्यूटर के वीडियो कार्ड से जोड़ते हैं और इसमें कितने छिद्र यानी कितने होल्स होते हैं। देखो मैं आपको बता दूं, जहां भी आप ये वर्ड पढ़ोगे video graphics array, the main thing is ये जो चीज है, ये जो कनेक्टर होता है, ये वीडीयू यानी कि जो मॉनिटर होता है हमेशा जिस पर भी वीडियो दिखेगी यानी मॉनिटर, उसको कनेक्ट करने के काम आता है। और इसमें कितने होल्स होते हैं, इसके अंदर 15 होल्स होते हैं। You need to remember this, you need to cram this actually, आपको ये रटना ही पड़ेगा कि वीडियो ग्राफिक्स एरे कनेक्टर के अंदर 15 होल्स होते हैं। The next question is, while dash data transfers from the customer's machine to the server. किस चीज में जो डेटा है वो ग्राहक की मशीन से सर्वर में स्थानांतरित होता है, यानी हमारी मशीन से हम सर्वर पे डाल रहे हैं। तो what is it called? It is called uploading. हम अपलोड करते हैं, हम कोई भी पिक्चर अपलोड कर रहे हैं तो वर्ड आता है अपलोड। लेकिन अगर ये उल्टा हो जाए, यानी सर्वर से हम अपनी मशीन में ले रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? डाउनलोडिंग। तो the correct answer to this question will be uploading. Next question is, which of the following is not an example of email service provider? इनमें से को, कौन सा ईमेल सर्विस प्रोवाइडर का एग्जाम्पल नहीं है? आउटलुक बिल्कुल ये है माइक्रोसॉफ्ट का, जीमेल ये भी है, येंडेक्स, येंडेक्स शायद आपने बहुत कम सुना होगा, लेकिन येंडेक्स भी एक ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है। तो बेसिकली आपके तीनों ही ये क्या हैं? ईमेल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? All are email service providers. The next question is, which among the following keyboard shortcuts is used to insert a, insert a hyperlink for the selected text in Microsoft Word? इनमें से कौन सा शॉर्टकट है जो हाइपरलिंक डालने के काम आता है? The first, the very first question is, what do you mean by a hyperlink? Hyperlink का मतलब क्या होता है? आपने देखा होगा कि अगर आप गूगल पे कुछ भी सर्च करते हो, आपने कोई पेज खोला, वहां पे कुछ पूरा सब कुछ ब्लैक कलर में लिखा हुआ है, लेकिन कुछ टेक्स्ट है जो ब्लू कलर में लिखा हुआ है, और आपको पता है कि आप इस पे क्लिक करोगे तो वेबसाइट खुल जाएगी। तो वो हाइपरलिंक्स होते हैं, यूआरएल जिसको बोलते हैं। तो हाइपरलिंक क्या होता है कि आप किसी भी टेक्स्ट को एक लिंक में कन्वर्ट कर देते हो, जिस पे क्लिक करते ही कुछ नई चीज खुल जाएगी, वो कुछ भी हो सकता है। तो हाइपरलिंक का शॉर्टकट मैं आपको पता नहीं, आई थिंक हर क्लास में इस बार मैंने बोला होगा हाइपरलिंक का कैसे याद रखोगे। देखो हाइपरलिंक लास्ट में क, के से कंप्लीट हो रहा है ना वर्ड, तो के से इसका शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस के।
तो यहाँ पे मिसप्रिंटिंग है, the correct answer to is to it is control plus K. तो आपका जो हाइपरलिंक इंसर्ट होता है उसका शॉर्टकट है control plus K. Next question is which among the following is incorrect about laser printers. Laser printer के बारे में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल गलत है? First option is it can print multiple copies at a time. इसमें एक ही टाइम पे बहुत सारी कॉपीज निकाल सकते हो। जी नहीं, ऐसा ये बिल्कुल गलत है। इट, uh, फास्ट स्पीड, बिल्कुल लेजर प्रिंटर बहुत फास्ट स्पीड वाले प्रिंटर्स होते हैं। ये लेजर्स का यूज करते हैं, लाइट का यूज करते हैं ताकि डॉट्स बनाएं और डॉट से एक एक कैरेक्टर बनता है। यानी कोई भी अल्फाबेट जो बनता है, अल्फाबेट को जनरली हम कैरेक्टर्स बोलते हैं, तो डॉट्स का यूज करते हैं। और मल्टीपल फॉन्ट्स, आप अलग अलग साइज, अलग अलग स्टाइल, आप सब कुछ प्रिंट कर सकते हो, but multiple pages, multiple copies एक साथ नहीं निकाल सकते। तो the correct answer is option A. Which of the following option of print setting is used to choose only specific pages in MS Word 365? In fact ये क्वेश्चन सिर्फ MS Word 365 के लिए नहीं है, ये हर, हर एक चीज में है। अगर आप प्रिंट निकालना चाह रहे हो, आपके मान लो कोई पीडीएफ है उसमें 60 पेजेस है, बट आपको सिर्फ 40 से 50 यानी वो 10 पेज निकालने हैं 40 से 50 के बीच में, तो आप वो प्रॉपर पेजेस कैसे निकालोगे? आप जाओगे कस्टम प्रिंट पे। कस्टम प्रिंट पे जाके क्या होता है, आप प्रॉपर स्पेसिफिक पेज नंबर डाल सकते हो। तो इन्होंने बोला है कि किस कौन से विकल्प का यूज हम करते हैं जब विशिष्ट पृष्ठों को चुनने के लिए किया जाता है। Print all pages, print selection, print current page और कस्टम प्रिंट। तो कस्टम प्रिंट हम बोलते हैं ना कि कुछ भी चीज हमें करानी हो अपने अकॉर्डिंग तो हम कस्टमाइज कराते हैं। कस्टमाइज वर्ड का मतलब क्या होता है, अपने अकॉर्डिंग कुछ चीज करानी। तो अगर आप प्रिंट भी निकाल दो तो custom print is the correct answer. Which of the following is keyboard shortcut to reload the current page in Google search engine? अगर आपने कुछ भी सर्च किया है, नेट स्लो है तो हम रिफ्रेश करते हैं, राइट? तो वो बोल रहे हैं वापस वो रिफ्रेश करने के लिए, जिसके लिए उन्होंने वर्ड यूज किया है रीलोड। ठीक है, पुनः लोड करने के लिए कौन सा शॉर्टकट होता है? F5। F5 ही रिफ्रेश का होता है और F5 ही अगर आप गूगल क्रोम पे आपने कुछ भी सर्च किया तो उसको उसके लिए भी रीलोड के लिए F5 का यूज करेंगे। Dash is a type of malware that is often disguised, disguised as a legitimate software. इनमें से कौन सा मालवेयर वो है जो अपने आप को वैध सॉफ्टवेयर के रूप में प्रच्छन्न होता है? मतलब क्या है कि वो अपने आप को दिखाएगा कि I am a legitimate software, यानी मैं बिल्कुल सही सॉफ्टवेयर हूँ, लेकिन जैसे आप क्लिक करोगे वो सही नहीं होगा, वो इलेजिटिमेट होगा। तो वो उसको हम बोलते हैं ट्रोजन। अगर आपको याद हो क्लास में मैंने एक पिक्चर डाली हुई थी, ट्रोजन वो टेक्निक थी जो I think रोम में जब लड़ाई हो रही थी तो उनके जो एनिमीज थे उन्होंने यूज किया था। लकड़ी का जो घोड़ा है एज अ टॉय, उन्होंने वो भेजते थे कि ये हमारा जो है आप कह सकते हो कि सिंबल है पीस का, हम शांति चाहते हैं। तो लकड़ी का घोड़ा था क्योंकि उस जो महल था उसकी दीवारें इतनी स्ट्रांग थी कि अंदर कोई नहीं जा सकता था, तो उन्होंने इस तरीके से भेजा और उस घोड़े के अंदर सैनिक बिठा रखे थे। तो ट्रोजन वो है जो दिखेगा ऐसा कि लेजिटिमेट है, but it will not be a legitimate software. तो correct answer is Trojan.
In MS Excel 365, which of the following appears across the top of the screen? MS 365 में स्क्रीन के ऊपर और टाइटल बार के नीचे क्या दिखाई देता है जिसमें सारे कमांड्स होंगे, फॉर्मूला होंगे, फीचर होंगे। बेसिकली वो जो इतना बड़ा खुल जाता है, आप होम पे क्लिक कर रहे हो तो होम के सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आप किस, किसी और पे क्लिक कर रहे हो सबके ऑप्शन आ रहे हैं। तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते थे ribbon. The correct answer is ribbon. Next question is shading option in MS Word 365 is used for. अगर आप M S three sixty, Word 365 में शेडिंग का ऑप्शन यूज कर रहे हो तो वो किस लिए काम आता है? जब भी आप कुछ लिख रहे हो, लिखे हुए टेक्स्ट के पीछे शेड करने के लिए आप शेडिंग ऑप्शन का यूज करते हो। तो चार ऑप्शन है आपके पास। Changing the colour of the selected text, कि जो आपने टेक्स्ट सेलेक्ट करा है उसका कलर चेंज करने के लिए, जी नहीं। Changing the colour behind the selected text, yes it is the correct answer. जो सेलेक्टेड टेक्स्ट है उसके पीछे का कलर चेंज करने के लिए आप शेडिंग ऑप्शन का यूज करते हो। Which of the following is correct option in MS Excel 365? देखिए अगर आप नॉर्मल एक्सेल की बात कर रहे हो ना तो उसके अंदर जो नेमिंग होती है दैट इज वेरी इजी, पहले कॉलम का नाम आता है फिर रो का नाम आता है। लेकिन अगर मैं बात कर रही हूँ 365 में, इसमें थोड़ा नेमिंग का अलग जो है वो थोड़ा सीन अलग है। जैसे इन्होंने बोला कि अगर कॉलम ए है और रो 10 है तो जब आप उसको फंक्शन या फॉर्मूला में कन्वर्ट करोगे वो किस तरीके से दिखेगा, तो वो ए रेशियो 10 की फॉर्म में दिखेगा अगर आप फॉर्मूला या फंक्शन की फॉर्म में उसको यूज कर रहे हो। The memory unit that communicates directly with the CPU is called dash memory. वो कौन सी मेमोरी होती है, वो कौन सी यूनिट होती है जो सीधा सीपीयू से कांटेक्ट करती है, तो उस मेमोरी को बोलते हैं मेन मेमोरी। मेन मेमोरी वो मेमोरी है जो सीधा सीपीयू से कनेक्ट करती है, सीपीयू से कम्युनिकेट करती है। तो the correct answer is main memory. Which among the following statements is incorrect? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? Cache memory keeps the programs that can be run in a short amount of time. देखो कैश मेमोरी सबसे ना फास्टेस्ट मेमोरी होती है। कैश मेमोरी के अंदर टेम्परेरी चीजें स्टोर होती हैं जिसपे कंप्यूटर प्रेजेंट में काम कर रहा है। आपने कंप्यूटर को ऑफ किया, कैश मेमोरी बिल्कुल लॉस हो जाएगी। तो इन्होंने बोला वो सारे प्रोग्राम्स रख रही है जो कि शॉर्ट अमाउंट में चल रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट है। The size of cache is usually small, ये बिल्कुल ठीक है। Cache memory is faster than the main memory, बिल्कुल इसको फास्टेस्ट मेमोरी बोला जाता है। Cache memory stores data in permanent use, ये गलत है। कैश मेमोरी के अंदर टेम्परेरी यूज के लिए डेटा स्टोर होता है। Dash cookies track you and expose your privacy, कौन सी कुकीज हैं जो आपको ट्रैक करती हैं और आपकी प्राइवेसी को, आपकी गोपनीयता को सबके सामने एक्सपोज कर देती हैं, तो ये होती हैं आपकी थर्ड पार्टी। जितने भी थर्ड पार्टी एप्स होते हैं वो यही करते हैं, अगर आप उनको परमिशन देते हो they can track you and they can expose your privacy also.
Which among the following statements is incorrect? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? Trojan self replicate and infect other file, ये बिल्कुल गलत है। ट्रोजन आप समझ लो, आपको मैंने बताया था ट्रोजन वो है जो दिखने में लेजिटिमेट लगता है पर वो लेजिटिमेट नहीं होता। वो दिखने में लगेगा कि बिल्कुल रियल सॉफ्टवेयर है बट वो बिल्कुल कॉपी होता है, उसके अंदर आप कह सकते हो कि वो पूरे कंप्यूटर को खराब कर सकता है, तो लेकिन वो अपने आप को सेल्फ रेप्लिकेट नहीं करता। तो the correct answer is option A, लेकिन बाकी ऑप्शंस भी पढ़ लेते हैं। The second option is Trojan spreads through user interactions such as opening an email attachment or downloading and executing a file from the internet. Trojan start कैसे होता है? जैसे आपने किसी अटैचमेंट पे क्लिक कर दिया, ईमेल से कुछ आया हो, आप डाउनलोड कर रहे हो, तो वहां से आपको दिखा, आपके कंप्यूटर में आएगा। It looks like a legitimate software. Some Trojan create backdoors to give malicious users access to the system. ये भी बिल्कुल सही है। कुछ ट्रोजन्स ऐसे होते हैं जो आप कह सकते हो कि रास्ता दे देंगे दूसरे यूजर्स को कि आपके कंप्यूटर में वो एक्सेस कर सकते हैं। तो the correct answer to this question is option A, it is the incorrect statement. Dash is a passage to connect two networks that may work on different networking models. देखो, एक नेटवर्क था, ये अलग मॉडल पे काम कर रहा था, एक मॉडल है ये अलग उस पे काम कर रहा है, लेकिन आपको क्या करना है, आपको इन दोनों को कनेक्ट करना है। तो आप क्या करोगे, इनके बीच में एक गेट बना दोगे। ये मैंने आपको ऐसे याद कराया था क्लास में। तो इनका दो अलग-अलग नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए, जो जिसमें ये अलग मॉडल यूज कर रहा है, ये अलग मॉडल यूज करना है, अगर आपको कनेक्ट करना है तो आपको इनके बीच में एक गेट बनाना पड़ेगा। So to connect two different networks using two different models, you will use a gateway. आप गेटवे का इस्तेमाल करते हो। Dash is a high-speed device used in CPU that is utilized to store data temporarily during processing. वो कौन सी हाई स्पीड डिवाइस है जो सीपीयू में यूज होती है जिससे डेटा टेम्परेरी स्टोर किया जाता है, टेम्परेरीली आप स्टोर करते हो। देखो जैसे कैश मेमोरी है, कैश मेमोरी है कि आपने कुछ भी चीज ओपन की तो वो जो भी मेमोरी है वो कैश मेमोरी में आएगी, लेकिन अगर आपने कुछ चीज ओपन नहीं की, कंप्यूटर में सीपीयू में स्पेशली जो भी चीजें टेम्परेरीली यूज होती हैं वो सब यूज होता है रजिस्टर्स में। रजिस्टर्स is like कि सीपीयू के अंदर छोटे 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 एरिया बने हुए हैं, जैसे आपने बायो में पढ़ा होगा फोर ब्रेन, हमारा दिमाग का जो फ्रंट वाला पार्ट होता है उसमें छोटे छोटे एरिया बने हुए हैं, हर चीज के लिए अलग एरिया है। ऐसे ही जो कंप्यूटर सीपीयू है, जिसमें सीपीयू ये लिखता है कि ये चीज चाहिए तो मुझे क्या कहाँ जाना पड़ेगा, वो हो गए उसके रजिस्टर्स, उसमें भी जो डेटा है वो टेम्परेरीली स्टोर होता है। The instruction that is not to be executed immediately is placed in the dash. जो इंस्ट्रक्शन एकदम एग्जीक्यूट नहीं होना होता वो कहाँ पर रखा जाता है? तो the first is current instruction register, second program counter, instruction buffer register, memory address register. The correct answer is instruction buffer registers. जो बफर रजिस्टर होगा इसके अंदर सारे वो इंस्ट्रक्शंस रखे जाते हैं जो एकदम एग्जीक्यूट नहीं होने होते।
Dash is also known as electronic disc. किसको इलेक्ट्रॉनिक डिस्क के रूप में भी जाना जाता है? देखो USB, USB hard drive, solid state drive, network storage server, इनमें से जिसको आप इलेक्ट्रॉनिक डिस्क बोलते हो उनको वो है आपके solid state drive. Solid state drives ही हैं जिनको इलेक्ट्रॉनिक डिस्क के रूप में भी जाना जाता है। तो ये आपकी सेकेंड मार्च की शिफ्ट के क्वेश्चन सारे फिनिश हो गए हैं। Let me come to third March shift. Which among the following keyboard shortcuts is used to bookmark the current web page on the web browser? अगर आपने कुछ भी चीज ओपन की वेब ब्राउजर पे तो वो कौन सा शॉर्टकट है जो बुकमार्क करने के काम आएगा? बुकमार्क का मतलब आप वहीं से सीधा ओपन कर सकते हो, बुकमार्क अगर आपने किया है तो उसका कौन सा ऑप्शन है? The correct answer is control plus D. Control plus D से जो भी पेज आप चाहते हो वो बुकमार्क हो जाएगा। आप सीधा बुकमार्क्स पे जाओगे, आप एग्जैक्टली वही पेज ओपन कर सकते हो। The next question is dash are the rules that exist at several levels in a telecommunication connection. मैं ये आपको बता चुकी हूँ, जो रूल्स हम फॉलो करते हैं उनको प्रोटोकॉल्स बोला जाता है। कंप्यूटर भी अलग-अलग नेटवर्क में अलग-अलग लेवल पे उसको रूल्स फॉलो करने होते हैं, तो उन रूल्स को हम क्या बोलते हैं? Protocol. Each cell in a worksheet of MS three Excel 365 is identified by a cell dash. MS Excel 365 में हर एक सेल को जो पहचाना जाता है वो किस चीज से पहचाना जाता है? उसके रेफरेंस से। रेफरेंस का मतलब उसके एड्रेस से, उसके कॉलम नंबर और उसके रो नंबर से। तो हर एक सेल नंबर जो आप पहचानते हो वो पहचानते हो उसके रेफरेंस से। Which among the following generation of computer use the technology of transistors for the first time? निम्नलिखित में से किस पीढ़ी के कंप्यूटर ने पहली बार ट्रांजिस्टर की तकनीक का उपयोग किया था? मतलब यह है कि जो ट्रांजिस्टर्स टेक्निक थी वो कौन सी जनरेशन के कंप्यूटर्स ने यूज किया था? तो वो यूज किया था आपके सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स ने। फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स ने वैक्यूम ट्यूब का यूज किया था, सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स ने ट्रांजिस्टर, थर्ड में इंटीग्रेटेड चिप्स आ गई थी, फोर्थ में माइक्रो, सॉरी थर्ड में आई थिंक माइक्रो प्रोसेसर्स आ गए थे, फोर्थ में इंटीग्रेटेड चिप्स आ गई थी। तो C option is the correct option. Next question is dash is also known as protocol converter. Rules को कन्वर्ट करने का काम किसका है? सेम एक बात सुनो, अगर आपके दो नेटवर्क हैं, दोनों सेम रूल फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, अब दो अलग अलग नेटवर्क है, उनको जोड़ने का काम गेटवे करेगा, राइट। अब मैं बोल रही हूँ कि दो गेट, दो नेटवर्क है, दोनों रूल्स भी अलग अलग करने, फॉलो करते हैं, दोनों प्रोटोकॉल्स भी अलग अलग फॉलो करते हैं, उनको कनेक्ट करने का काम भी गेटवे ही करेगा, है ना। तो गेटवे सिर्फ उनको कनेक्ट नहीं करता, गेटवे ये फैसिलिटी देता है कि अगर कोई इधर के सिस्टम का, इधर का सिस्टम इधर के नेटवर्क के सिस्टम से कनेक्ट करना चाहे तो वो कर सकता है। तो ये प्रोटोकॉल को चेंज करने का काम भी कौन करता है? आपका gateway.
Next question is, once dash has infected a substantial number of systems, it generates revenue either by displaying advertisements or using pay-per-click mechanism to charge its clients against the number of clicks on their display ads. अगर एक बार इस चीज ने आपके कंप्यूटर सिस्टम को अफेक्ट कर दिया तो आपके पास बार बार शो होगा एडवर्टीजमेंट्स या फिर पे पर क्लिक, क्लिक करते ही आप पे करोगे। तो बेसिकली आपको मैं बताऊं, इस पूरे क्वेश्चन को पढ़ने पर मुझे एक चीज बहुत क्लियर हो गई, अगर आप एड, आपको विज्ञापन दिख रहे हैं, एड वाला सबसे आसान होता है क्योंकि वो आपका काम करता है एडवेयर। एडवेयर का काम ही है कि वो किसी भी चीज को लीगल यूज के लिए जो है आपके लिए बना देता है। आपको क्या करना होता है, अगर आप पे करना नहीं चाहते तो आपको टाइमली वो एड दिखाएगा, एड देखोगे और आप, अ, फ्री में उस चीज को देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यूट्यूब पे भी ऐसे ही होता है, अगर आपने देखा हो बीच में एड आते हैं वीडियोस के बीच में। तो correct answer is option A. Which among the following devices is also known as visual display unit? ये वेरी फर्स्ट, सबसे पहला क्वेश्चन था, जो वीडियो डिस्प्ले यूनिट है उस वो किस और नाम से भी जाना चाहता है, तो मॉनिटर को हम वीडियो डिस्प्ले यूनिट भी बोलते हैं, क्योंकि मॉनिटर यानी एक ऐसी डिवाइस है जिसपे आप वीडियोस वगैरह देख सकते हो। बेसिकली आप, आ, आप कह सकते हो जो विजुअल चीजें हैं वो आप मॉनिटर पे देखते हो, तो monitor is also known as visual display unit. Which among the following ports is also known as line printer port? इनमें से कौन से पोर्ट को लाइन प्रिंटर पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, यानी ऐसा पोर्ट जिससे लाइन प्रिंटर भी ऐड हो जाता है। तो मैं आपको बता दूं जो पैरेलल पोर्ट्स होते हैं, नॉर्मली प्रिंटर्स के लिए हम पैरेलल पोर्ट्स का इस्तेमाल करते हैं। पैरेलल पोर्ट्स वो होते हैं जिसमें ऊपर और नीचे सेम नंबर ऑफ होल्स होते हैं, तो पैरेलल पोर्ट्स का हम इस्तेमाल करते हैं प्रिंटर्स के लिए। तो लाइन प्रिंटर पोर्ट के लिए भी जो पोर्ट होगा वो कौन सा होगा, parallel port. Which of the following statement about quick access toolbar in MS Word 2010 is or are incorrect? वो बोल रहे हैं कि जो quick access toolbar होता है, सबसे ऊपर वाली जो लाइन होती है MS Word में, इनमें से कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है? The first thing is quick access toolbar के अंदर सेव, अंडू और रीडो का ऑप्शन होता है डिफॉल्ट। अगला है कट, अंडू और रीडो। देखो कट तो नहीं होता, मैं आपको ये बता दूं, आ, तो कट वाला, अच्छा इनकरेक्ट बताना है ना, ये बिल्कुल ठीक है। सेव, अंडू और रीडो का ऑप्शन होता है, आप देख भी सकते हो, मैं आपको एक सेकंड आपको दिखा भी देती हूँ।
देखो ये है आपका क्विक एक्सेस टूल बार जो सबसे ऊपर है। तो यहाँ तीन ऑप्शंस हैं, ये सेव का है, ये अंडू का है और रीडू का है। अगर आपको दिख रहा हो, अगर आपको नहीं दिख रहा हो तो आप एक बार इसको पॉज करके आप जूम करके देख सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो, तो इसके अंदर सेव अंडू रीडू का ऑप्शन है, बिल्कुल ठीक है। द नेक्स्ट थिंग इज इसमें it has cut undo redo, तो ये बिल्कुल गलत है। You can place more buttons on the quick access tool bar, बिल्कुल हम क्विक एक्सेस टूल बार पे अपने हिसाब से बटन्स ऐड कर सकते हैं। There is no option on quick access tool bar for show below the ribbon, बिल्कुल ये गलत है। देखो मैं आपको ये बता दूं, जैसे ये ये जो क्विक एक्सेस टूल बार है, अभी रिबन के क्या, ये रिबन है आपका, अभी रिबन के ऊपर दिख रहा है, तो ये चीज रिबन के नीचे भी आ सकती है। यहाँ पे ऑप्शन होता है, ये एरो पे क्लिक करोगे नीचे आ जाएगा शो बिलो द रिबन। तो आपके ऊपर है कि आपको जो ये क्विक एक्सेस टूल बार है रिबन के ऊपर चाहिए, रिबन के नीचे। मैंने आपको सारे ऑप्शंस दिखा दिए, तो इसमें आपको इनकरेक्ट चीजें बतानी है। तो आपका क्यू और एस दोनों जो है इनकरेक्ट है, क्योंकि इन्होंने बोला देयर इज नो ऑप्शन, जबकि ऑप्शन होता है। तो क्यू और एस दोनों ही इनकरेक्ट हैं, तो that means it will be the correct option. Which of the following font effects is not available in MS Word 2010 font dialog box? इनमें से कौन सा फॉन्ट इफेक्ट नहीं अवेलेबल है वर्ड 2010 में? डबल स्ट्राइक थ्रू है, सुपरस्क्रिप्ट। डबल स्ट्राइक थ्रू का मतलब होता है जो भी वर्ड लिखा हुआ है इसके इधर भी दो लाइंस आ जाएंगी, इसके इधर भी दो लाइंस आ जाएंगी। सुपरस्क्रिप्ट यानी जैसे हम एक्स स्क्वायर लिखते हैं तो ये सुपरस्क्रिप्ट में है। स्मॉल कैप, स्मॉल कैप का मतलब है सब कुछ शॉर्ट में लिखना, यानी इस, कैप, कैपिटल लेटर्स में नहीं लिखना, स्मॉल लेटर्स में लिख, लिखना। इक्वलाइज करेक्टर हाइट, हर करेक्टर की हाइट इक्वल करना ये नहीं है। हर करेक्टर की हाइट इक्वल करने का मतलब है कि ए और बी दोनों की हाइट इक्वल कर दो, तो ये it is not possible anyhow, क्योंकि ऑब्वियसली हर कैरेक्टर की शेप अलग होती है। Next question is dash is the oldest type of CPU. इनमें से सबसे पुराने टाइप का सीपीयू कौन सा है? जैसे आपको पता होगा अभी तो क्वाड कोर चल रहा है, तो पेंटा कोर भी आई गेस अभी आने शुरू हो गए हैं, तो वो बोल रहे हैं कि सीपीयू का सबसे पुराना टाइप कौन सा है? तो सिंगल कोर प्रोसेसर जो है वो सबसे पुराना टाइप है सीपीयू का। Which of the following option can be pressed to create a new email message? अगर आपको नया ईमेल क्रिएट करना हो तो कौन से ऑप्शन पे क्लिक करते हैं? आई डोंट थिंक कि कोई भी ऐसा होगा जिसको ये क्वेश्चन नहीं आता होगा। कंपोज पे क्लिक करते हैं। कंपोज यानी प्लस का साइन बना हुआ होता है जहां पे आप क्लिक करोगे और नया ईमेल बना सकते हो। Which of the following is math and trigonometric functions available in MS Excel 365? इनमें से कौन सा मैथ और ट्रिग्नोमेट्री का फंक्शन है? फाइनेंशियल, एबीएस, लॉजिकल और टेक्स्ट। एबीएस फंक्शन ही है जो बहुत फेमस है, और ट्रिग्नोमेट्री एब्सोल्यूट जिसको बोलते हैं, ये मैथ और ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड है। फाइनेंशियल, लॉजिकल और टेक्स्ट ये तीनों मैथ से रिलेटेड नहीं है।
Which among the following statements is incorrect about secondary memory? द्वितीयक मेमोरी के बारे में कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है? कंप्यूटर में run without without secondary memory. देखो प्राइमरी मेमोरी होनी चाहिए, अगर सेकेंडरी मेमोरी नहीं होगी तो भी कंप्यूटर चल जाएगा, स्लो चलेगा, ज्यादा स्टोरेज आप नहीं कर पाओगे लेकिन चल जाएगा। It is a volatile memory, ये गलत है। प्राइमरी मेमोरी वोलेटाइल मेमोरी होती है, secondary memory is always non volatile, तो इट इज इनकरेक्ट और आपसे इनकरेक्ट ही पूछा था। Next is data is permanently stored even if power is switched off, that is why it is called non volatile. इसको नॉन वोलेटाइल बोलते ही इसलिए क्योंकि इसके अंदर डेटा परमानेंटली स्टोर होता है। The last is it is known as backup memory. बिल्कुल अगर आपको कोई चीज परमानेंटली स्टोर रखनी है बैकअप के फॉर्म में तो आप इसको बैकअप मेमोरी भी बोल सकते हो, आप सेकेंडरी मेमोरी में ही स्टोर करते हो। Which among the following statements is incorrect? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? In the navigation pane there is quick access area. मैं आपको बताऊं नेविगेशन पेन होता क्या है एक्चुअली। जैसे अगर मैं बोलूं, एक minute, let me close this, मैं दिस पीसी ओपन कर रही हूं तो इसको बोलते हैं नेविगेशन एरिया, ठीक है, इसको नेविगेशन एरिया बोलते हैं, जिसमें से आप एकदम शॉर्ट में आप कहीं भी जा सकते हो। तो वो बोल रहे हैं नेविगेशन में क्विक एक्सेस एरिया होता है, बिल्कुल। नेविगेशन पेन आप इसलिए it is in it it enables to easier navigate through Windows Explorer, आप इजीली कहीं भी जा सकते हो, बिल्कुल ठीक है। From the navigation pane you can view your computer's file and folder structure and access, बिल्कुल आप कंप्यूटर में कितनी फाइल्स हैं, क्या स्ट्रक्चर है वो देख सकते हो। The right window of the Windows Explorer is called the navigation pane. Right side वाली विंडो को नेविगेशन पेन बोलते हैं, गलत, मैंने जस्ट आपको अभी दिखाया, ये लेफ्ट साइड वाली चीज को बोलते हैं हम लोग विंडो, ये सॉरी नेविगेशन पेन। तो the incorrect option is option D. Dash viruses are embedded in a system's memory so it can be reactivated if the original virus is deleted. वो कौन से वायरस हैं जो कंप्यूटर की मेमोरी में होते हैं, अगर ओरिजिनल वायरस डिलीट हो जाए तो वहां से वो रीएक्टिवेट हो सकते हैं, तो वो होते हैं आपके रेजिडेंट वायरसेस। रेजिडेंट का मतलब क्या है, जो रहते हैं। तो रेजिडेंट वायरसेस वो वायरसेस हैं जो सिस्टम की मेमोरी में ही सन्निहित होते हैं, या ताकि अगर कभी ओरिजिनल यानी मूल वायरस हटा दिया जाए तो इसे फिर से सक्रिय किया जा सकता है। Dash is a type of dedicated file storage device that provides local area network users with centralized consolidated disk storage through a standard Ethernet connection. यानी वो कौन से टाइप का नेटवर्क है या कौन से टाइप की स्टोरेज डिवाइस है जो लैन यूजर्स को आप कह सकते हो एक ईथरनेट कनेक्शन के साथ प्रोवाइड कराती है। तो बेसिकली आपको नेटवर्क से कनेक्ट करना है ना लैन यूजर्स को, तो जो आपकी डिवाइस होगी, ऑब्वियसली देखो इन्होंने बोला है ना कि स्टैंडर्ड ईथरनेट कनेक्शन प्रोवाइड कराना है और एक मेन स्टोरेज के साथ। लैन यूजर्स का क्या होता है, एक स्टोरेज होता है, अगर कोई एक कंप्यूटर सिस्टम में है तो आप उसको सब जगह भेज सकते हो। तो वो बोल रहे हैं वो कौन सी डिवाइस है, वो कौन सी स्टोरेज है, तो it is network attached storage. Obviously एक नेटवर्क में बहुत सारे कंप्यूटर सिस्टम्स है लेकिन उनका एक ही स्टोरेज होना चाहिए, तो नेटवर्क अटैच्ड स्टोरेज NAS।
In web browser which of the following is responsible for displaying the web pages? किसी भी वेब ब्राउजर में वेब पेजेस दिखते हैं तो वो बोल रहे हैं वो कौन सा सर्वर है या कौन सा इंजन है जो वेब पेजेस को डिस्प्ले करने में हेल्प करता है। ये हम अपनी क्लासेस में समझा चुकी हूँ मैं आपको। It is called rendering engine. Rendering engine है जो आपके वेब पेजों को, यानी जो वेब पेजेस होते हैं उनको डिस्प्ले करता है, उनको प्रदर्शित करता है। Some cookies are automatically recreated after user has deleted them. अगर एक यूजर ने किसी को डिलीट कर दिया, वापस रिक्रिएट हो जाती हैं। कुछ कुकीज ऐसी होती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं ज़ॉम्बी कुकीज। जैसे आप गेम्स वगैरह भी खेलते हो तो ज़ॉम्बीज बेसिकली वही इमेज है दिमाग में सबके रहती है कि ज़ॉम्बीज को मारा नहीं जा सकता, मरने के बाद ही ज़ॉम्बी बनते हैं, राइट। तो सेम वही है कि जो कुकीज आप आप डिलीट कर चुके हो वापस बन रही है, उनको हम बोलते हैं zombie cookies. Dash memory is sometimes used to increase the speed of processing by making current programs and data available to the CPU at rapid rate. कौन सी मेमोरी है जो कंप्यूटर की स्पीड को, प्रोसेसिंग की स्पीड को तेज करने का काम करती है? कैसे? जो करंट प्रोग्राम और डेटा है उसको फटाफट फटाफट वो यूज करवाएगी तो अपने आप स्पीड बढ़ जाएगी। कौन सी मेमोरी का उपयोग कभी-कभी सीपीयू को तीव्र गति से वर्तमान प्रोग्राम और डेटा उपलब्ध कराकर प्रोसेसिंग की गति बढ़ाने के लिए किया जाता है? फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी होती है आपकी? कैश मेमोरी होती है ना। तो वही आपसे पूछ रहे हैं कि कौन सी मेमोरी, कौन सी मेमोरी की वजह से प्रोसेसिंग फास्ट हो जाती है, तो कैश मेमोरी। तो आपकी थर्ड मार्च की शिफ्ट भी कंप्लीट हो गई है। अब हम बात करते हैं सिक्स मार्च की, और सिक्स के बाद सेवन्थ मार्च की शिफ्ट और है बस। तो first question is which among the following statements is incorrect. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? Downloading is a procedure of copying files from web browser to the machine. Downloading का मतलब है वेब से, यानी इंटरनेट से मशीन में डाउनलोड करना, बिल्कुल ठीक है। Uploading is a procedure for copying data from device to web server, ये बिल्कुल ठीक है, पहले भी आ चुका है। Data travels from users device to web server while uploading, अब सेम चीजें हैं, बस लैंग्वेज आपकी चेंज कर दी। Memory is required to the web server to download anything. Memory की जरूरत होती है अगर आपको डाउनलोड करनी है, आपको स्टोरेज की जरूरत होती है, मेमोरी की नहीं। और स्टोरेज और मेमोरी में फर्क मैं आपको बहुत क्लियरली फर्स्ट चैप्टर में ही समझा चुकी हूँ, तो option D is the correct answer. Which of the following is not a magnetic disk? इनमें से कौन सी मैग्नेटिक डिस्क नहीं है? डीवीडी, डीवीडी हो गई और सीडी हो गई, ये ऑप्टिकल डिस्क है, it is not a magnetic disc. Zip disk, Winchester disk और डिस्क पैक, ये सब आपकी मैग्नेटिक डिस्क होती हैं, पर डीवीडी, सीडी आप कह सकते हो ये सारी आपकी कौन सी है, ये आपकी ऑप्टिकल डिस्क है। Dash server acts as a set of components accessible to a software developer through an API defined by the platform itself.
कौन सा सर्वर है जो प्लेटफॉर्म द्वारा परिभाषित एपीआई के माध्यम से, यानी वो कौन सा सर्वर है जो जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हो उसमें एक डिफाइंड, यानी उसमें सब कुछ सेट होगा कि कौन सा सॉफ्टवेयर डेवलपर है, यानी कौन कौन से, मतलब वो पूरा एक सेट के रूप में काम करता है, सारे इंस्ट्रक्शन सेट के रूप में काम करते हैं। बेसिकली है क्या, आपसे पूछ क्या रहे हैं, वो कौन सा सर्वर है जब आप ओपन करते हो तो उसमें हर चीज फिक्स होती है कि इसमें ये जो सर्वर है ये ये काम करेगा। तो बेसिकली हम ऐप यूज करते हैं ना, अगर आप कोई भी ऐप ओपन कर रहे हो तो पहली बात तो ऐप एक स्पेसिफिक होगा कि आप ऐप वो यूज किस लिए कर रहे हो। आपको मान लो आप क्या करना है, आपको एम एस ऑफिस आपने डाउनलोड कर रखा है अपने फोन में, या 365 आपने डाउनलोड कर रखा है, तो आपको पता है उस पर आप एक्सेल, वर्ड या पावर पॉइंट की फाइल्स ओपन कर सकते हो। तो उसका एक खुद का इंस्ट्रक्शन होगा, जो इंस्ट्रक्शन सेट होगा जो वो फॉलो करेगा और तब हर फाइल को ओपन करेगा। तो वो आपसे यही पूछना है कि वो कौन सा सर्वर है जो एक कंपोनेंट का सेट वो डिफाइन करता है कि ये डिफाइन इसमें जो मैन्युफैक्चरर है, ये कह सकते हो बिल्कुल अगर बेसिक लैंग्वेज में बोलूं कि ये मैन्युफैक्चरर है, इसने ये चीजें डिसाइड कर रखी है और इसी के हिसाब से वो चलेगा। तो वो क्या होती है, एप्लीकेशन होती है, ऐप होते हैं। तो application is the correct answer. A dash is a contagious program or code that attaches itself to another piece of software and then reproduces itself when that software is run. यानी इन चारों में से कौन सा एक संक्रामक यानी कि फैलने वाला प्रोग्राम है जो खुद को पहले किसी भी सॉफ्टवेयर से या किसी भी चीज से जोड़ लेगा और जैसे ही आप उसको क्लिक करोगे तो वो तो चलेगा चलेगा खुद, और उसके बाद क्या होगा, वो अपने आप को कॉपी भी करता रहेगा। तो अपने आप को कॉपी करने के लिए एक बहुत बहुत फेमस जो है वो है आपके वायरस। वायरस ही है जो अपने आप को रेप्लिकेट करता है, अपने आप को कॉपी कर सकता है और दूसरों से अटैच करेगा। होस्ट की जरूरत होती है, तो virus is the correct answer. Consider the following statement about match function. अच्छा ठीक है, मैच क्या करता है, मैच आपको बेसिकली एक डिजिट देगा और आपको बोलेगा अगर आपको इस डिजिट को ढूंढना है इतने बड़े एरे में, मतलब आपके पास बहुत बड़ा डेटा है, आपको पर्टिकुलरली एक डिजिट ढूंढनी है, तो आप मैच फंक्शन का यूज कर सकते हो। मैच फंक्शन बल्कि आपको सिर्फ वहीं तक नहीं रोकता कि आपको सिर्फ उसको ढूंढना है। मैच फंक्शन अगर आपको वो डिजिट ढूंढनी है तो आपको हेल्प करेगा, उस डिजिट से छोटे डिजिट्स ढूंढनी है तो आपको हेल्प कर सकता है, और उस डिजिट से बड़ी डिजिट ढूंढनी है कि कितनी डिजिट्स हैं जो इससे बड़ी हैं, आपको वो तब भी ढूंढने में हेल्प करेगा। तो अब हम इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं। आपको इनकरेक्ट, सॉरी, आपको ट्रू यानी जो करेक्ट स्टेटमेंट है उस पर क्लिक करना है। तो the very first is it searches for a specified item in a range of cells and then returns the relative position of that item in the range. ये एक पर्टिकुलर, ये एक स्पेसिफिक आइटम को ढूंढ सकता है और उसके बाद उसकी पोजीशन भी बता सकता है, बिल्कुल ठीक है। The match function syntax is, देखो सिंटेक्स का मतलब क्या होता है कि आप कैसे वैल्यूज पुट करते हो। तो आप मैच लिखते हो, फिर लुकअप वैल्यू यानी जो वैल्यू आपको ढूंढनी है आप वो लिखते हो, लुकअप एरे, उसके बाद सिलेक्शन देते हो कि इतने से इतने सारे सिलेक्शन में, एरे का मतलब होता है selection. Match type, match type का मतलब वो एग्जैक्ट ढूंढना है, उससे छोटा ढूंढना है या उससे ज्यादा ढूंढना है। या तो आप तीन डिजिट्स का यूज करते हो, माइनस वन, जीरो और वन। तो ये बिल्कुल करेक्ट सिंटेक्स है।
पी और क्यू दोनों ठीक है। All the arguments in a match function are required, सारी की सारी आर्ग्यूमेंट्स मैच फंक्शन में रिक्वायर होती हैं, ऐसा जरूरी नहीं है, आप कम और ज्यादा दोनों भी ढूंढ सकते हो, एग्जैक्ट वो ढूँढने जरूरी नहीं है। तो only P and Q are true. Which of the following internet protocol specifies how data is exchanged over the internet? इनमें से कौन सा प्रोटोकॉल है जो ये डिसाइड करता है कि कैसे, कैसे डेटा जो है इंटरनेट के थ्रू एक्सचेंज होगा और कैसे वो आईपी पैकेट्स में टूटेगा? तो सबसे पहली बात तो इंटरनेट, इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है ना आईपी, इंटरनेट प्रोटोकॉल को क्या बोलते हैं शॉर्ट में? आईपी। और आपने देखा होगा आईपी के साथ हमेशा क्या आता है? टीसीपी, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसी से इंटरनेट चलता है, टीसीपी आईपी। तो correct answer is TCP, transmission control protocol. Which of the following buttons, ये आप देख रहे हो ये शिफ्ट में ही रिपीटेड क्वेश्चन है। क्विक एक्सेस में कौन सी चीजें होती हैं? तो अभी मैंने आपको दिखाया भी सेव, अंडू और रीडू, ये जो है आपका क्विक एक्सेस में होता है। Which among the following keyboard shortcut can be used to open Windows Explorer? Windows Explorer को ओपन अगर करना है तो आप कौन सा शॉर्टकट यूज करते हो? आप विंडो की प्रेस करोगे, ऐसी बनी हुई होती है शिफ्ट और कंट्रोल के आसपास और साथ में ई, ठीक है। तो विंडोज प्लस ई आप प्रेस करोगे तो आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्लोरर खुल जाएगा, विंडोज एक्सप्लोरर खुल जाएगा। In Gmail, uh, what do you use when you receive a mail and want to send the mail in response of the same mail and to the original sender only? आपसे वो ये पूछ रहे हैं कि जीमेल में आपने अपनी मेल आईडी ओपन कर रखी है, आपको एक मेल मिला, अब उसी मेल का जवाब देना है उसी के अंदर, और जो मेन आपको जिसने सेंडर है, जिसने आपको मेल भेजा सिर्फ उसी को आपने भेजना है, तो आप किस ऑप्शन का यूज करोगे? ऑब्वियसली रिप्लाई का। आपके पास कोई मेल आया है, आपको उसको जवाब देना है, तो आप क्या करोगे? नीचे ऑप्शन होता है रिप्लाई एंड फॉरवर्ड। इनफैक्ट तीन ऑप्शन होते हैं, रिप्लाई, रिप्लाई ऑल और फॉरवर्ड। तो अगर आपको सिर्फ ओरिजिनल सेंडर को, यानी जिसने आपको मेल भेजा है सिर्फ उसको आपको भेजना है, तो आप रिप्लाई का ऑप्शन क्लिक करोगे। अगर जो ओरिजिनल सेंडर है उसने आपके अलावा कई सारों को रखा है अपने साथ, आप रिप्लाई ऑल करोगे तो सब तक आपका आंसर जाएगा, और फॉरवर्ड का मतलब है वो ईमेल आपको किसी और को भेजना है। तो इन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा, आपको बस ये बोला है कि रिप्लाई आप उसको कैसे दोगे, सिर्फ ओरिजिनल सेंडर को, तो आप क्लिक करोगे रिप्लाई पर। Which among the following keyboard shortcuts open the properties for selected item on a Windows 10 home screen? वो आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट है जो आपके लिए क्या करता है, प्रॉपर्टीज खोल दे। आपने जैसे होम स्क्रीन पे कोई भी आपने आइटम को क्लिक किया, आप जैसे ही उस पर क्लिक करोगे, मतलब एक शॉर्टकट पे क्लिक करोगे, उसकी सारी प्रॉपर्टीज खुल के आ जाएंगी। तो correct answer is alt plus enter. Alt plus enter से उसकी सारी प्रॉपर्टीज जो है वो खुलकर आपके सामने आ जाएंगी होम स्क्रीन पे।
Which of the following shortcut keys used to quickly create a new blank workbook in MS Excel 2010? देखो तो बहुत आसान है, न्यू वर्कबुक खोलने के लिए आप कौन सा शॉर्टकट यूज करते हो? Control N। अगर मैं कहूँ आप अभी एक वर्कबुक पे हो, आपको कोई और ओपन करनी है, तो आप क्या करोगे? Control O। सेव के लिए क्या करते हैं? Control S। अगर आपको बोल्ड में कुछ लिखना है तो आप क्या लिखोगे? कंट्रोल बी, इटैलिक में कंट्रोल आई, तो अंडरलाइन करना है कंट्रोल यू। तो कंट्रोल वाले शॉर्टकट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। Which among the following is incorrect about cache memory? ये वापस से आ गया, रिपीटेड क्वेश्चन है। It keeps the programs that can be run in a short amount of time. Proper ही आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। शॉर्ट टाइम के लिए स्टोर करता है, बिल्कुल ठीक है। It stores data in temporary use, ये बिल्कुल ठीक है। It acts as a high speed buffer between CPU and main memory. CPU और मेन मेमोरी के बीच में हाई स्पीड का काम करता है, ये बिल्कुल ठीक है। It is slower than the main memory, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि कैश मेमोरी तो फेमस ही फास्टेस्ट मेमोरी के नाम से होती है। Which among the following registers in instruction cycle holds the last instruction fetched? इनमें से कौन से रजिस्टर में वो लास्ट इंस्ट्रक्शन जो भी कंप्यूटर ने फैच किया होगा, सीपीयू ने फैच किया होगा, वो लिखा जाएगा? तो वो होता है आपका इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, क्योंकि इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के अंदर सारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं, तो लास्ट एंट्री वही होगी जो लास्ट परफॉर्म किया होगा, तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर। और मेमोरी बफर रजिस्टर के अंदर कौन सा होगा? जो अभी एकदम से एग्जीक्यूट नहीं करना हो, जो थोड़े टाइम के बाद एग्जीक्यूट करना होगा। Which of the following is also known as a flash drive? इनमें से फ्लैश ड्राइव किसको बोला जाता है? बेसिकली पेन ड्राइव जो होती है आपकी सेकेंडरी स्टोरेज, उनको आप ऑक्सिलरी स्टोरेज जिसको बोलते हैं, एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्री डिवाइसेस होती है, उनको आप फ्लैश, तो पेन ड्राइव को फ्लैश ड्राइव भी बोला जाता है। A dash can either be malware और हार्डवेयर। इनमें से कौन सा है जो मालवेयर भी हो सकता है, हार्डवेयर भी हो सकता है? आपको मैं बता दूं, आ, ये अच्छा, ये अभी चलो आगे पढ़ते हैं, अगर आपको यहाँ तक समझ नहीं आया तो। The main purpose of this malware is to record keys pressed by a user on the keyboard. ये वो है जो ये देखता है कि आप कौन सी कीज प्रेस कर रहे हो कीबोर्ड पे, वहां से क्या कर सकता है, आपके पासवर्ड्स को ट्रैक कर सकता है, उनको हैक कर सकता है। तो ये होते हैं आपके की लॉगर्स, और इन्हीं से बचने के लिए हम सॉफ्ट या वर्चुअल कीबोर्ड का यूज करते हैं। जैसे आपने अगर यहाँ देखा हो, ये अभी ओपन हुआ नहीं था एक्चुअली, मैं कोशिश कर रही थी, यहाँ पे ये बना हुआ आ रहा है, ये सॉफ्ट कीबोर्ड है। अगर मुझे कुछ भी टाइप करना होगा तो मैं इस पे क्लिक करूंगी तो वो एक वर्चुअल कीबोर्ड यहाँ पे आ जाएगा। तो अगर आपको ऐसा करना हो, अगर आपको इस चीज से बचना हो, तो हम नॉर्मली वर्चुअल कीबोर्ड्स का इस्तेमाल भी करते हैं। A dash is a networking device that filters network traffic while connecting multiple computers or communicating devices. इनमें से वो कौन सी नेटवर्किंग डिवाइस है जो नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर कर देती है और बहुत सारे, मतलब अगर बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट भी कर रही है लेकिन साथ में फिल्टर का काम भी कर रही है, तो दैट इज स्विच। देखो यही फर्क था स्विच और राउटर में। राउटर क्या कर रहा था, राउटर का एक और काम भी था, राउटर और अपग्रेडेड वर्जन है। राउटर का काम ये था कि वो क्या कर रही थी, जैसे बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट हैं।
तो राउटर इनमें से भी सेलेक्ट करके भेज रही थी कि किसको सिर्फ कितना डेटा जाना है, तो वो डेटा को मॉडिफाई भी कर सकता था राउटर। और स्विच क्या है? स्विच को हम बोलते हैं intelligent hub. Intelligent hub, hub क्या था? कोई भी हब में कई सारी डिवाइसेस कनेक्ट की, सारा डेटा एक कोई डेटा आया एक डिवाइस से, तो वो बाकी बची हुई सब डिवाइस में जाएगा, चाहे उसको जरूरत हो या नहीं। तो हब में क्या था? नेटवर्क ट्रैफिक हो जाता था। स्विच ने क्या किया? स्विच कोई भी डेटा आया वो ये देख रहा है स्विच पहले कि इस जाना कहाँ पे है, सिर्फ वही भेज रहा है, तो ट्रैफिक को उसने जो है कम कर दिया। राउटर ने कहा कि अच्छा डेटा जाना तो इस सिस्टम पे है, पर डेटा भी सारा नहीं जाना, उसमें से इतना पोर्शन जाना है, तो राउटर ने उसको भी मॉडिफाई कर दिया। तो आप ये देख सकते हो, तो स्विच को इसलिए इंटेलिजेंट हब भी बोलते हैं। Dash is a reading device that reads printed text by scanning it character by character. कौन सी डिवाइस है जो स्कैन करके कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड करती है? तो that is optical character reader. Character reader इसी में ही आ रहा है वैसे भी, और कैरेक्टर को ही रीड करना है, तो option B is the correct answer. Which among the following statements is incorrect about central processing unit? CPU के बारे में कौन सी स्टेटमेंट गलत है? सबसे पहला, CU directs and manages operation sequences. जो कंट्रोल यूनिट है वो सारे ऑपरेशन सीक्वेंसेस को मैनेज करता है, ये बिल्कुल ठीक है। ALU arithmetic logical unit, देखो अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट सारे मैथमेटिकल फंक्शंस परफॉर्म करने के काम आता है। इन्होंने क्या लिख रखा है? It is responsible for taking input, converting it into signal and storing it for further processing. ये बिल्कुल गलत है, ये काम एज अ होल सीपीयू का होता है। एएलयू का मेन काम होता है मैथमेटिकल ब्रेन, देखो आ गया, it is also known as mathematical brain control. तो ये बिल्कुल गलत है और आपसे यही पूछ रखा था कौन सी स्टेटमेंट गलत है, तो जो बी ऑप्शन है दैट इज रॉन्ग. डी भी पढ़ लेते हैं। Control unit controls the order in which, बिल्कुल कंट्रोल यूनिट का काम होता है ये देखना कि कौन सा इंस्ट्रक्शन पहले फॉलो होगा, कौन सा इंस्ट्रक्शन बाद में फॉलो होगा, कौन सी प्रोसेस पहले जाएगी और कौन सी प्रोसेस बाद में जाएगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, क्योंकि ऑप्शन बी ही आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Next question is which of the following keyboard shortcut is used to close MS Word 365 document. ये जो हम शॉर्टकट मैं आपको बताने वाली हूँ सिर्फ एमएस वर्ड में यूज नहीं होगा, हर जगह अगर आपको कोई भी आ, आपको कोई भी क्लोज करना है, आपको वर्ड क्लोज करना है, पावर पॉइंट क्लोज करना है, एक्सेल क्लोज करना है, आप ऑल्ट प्लस F4 प्रेस करोगे, आपका वो डॉक्यूमेंट, वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, वर्कशीट आपकी क्लोज हो जाएगी। तो alt plus F4 is the correct answer. Next question is a dash port transmits one bit of a byte at a time as a single stream of bits. वो कौन सा पोर्ट है जो ए, पूरे बाइट में से एक एक बिट ट्रांसफर करता है और स्लो डेटा को ट्रांसफर करने के काम आता है? सीरियल, यूनिवर्सल सीरियल बस यानी यूएसबी, डिस्प्ले और पैरेलल। देखो मैं आपको बता दूं, यूएसबी तो बहुत फास्टली डेटा को ट्रांसफर करता है, सीरियल या जिसको बस भी बोलते हैं नॉर्मल, वो सबसे स्लो काम करता है। तो serial is the correct answer. मतलब आप समझो कि एक एक बिट ट्रांसफर होगी, बाइट भी नहीं, बिट से बड़ा होता है ना बाइट, तो जैसे हम कुछ डाउनलोड करते हैं।
केबीज में डाउनलोड स्पीडिंग, डाउनलोडिंग की स्पीड आती है, लेकिन वो बिट्स में आती है, तो वो है आपका सीरियल बस। तो 6 मार्च के क्वेश्चन सारे कंप्लीट हो चुके हैं, 20 क्वेश्चन ओवर हो गए। अब हम बात करते हैं आपके 7 मार्च के क्वेश्चंस की। The first question is what will be the function given below return in MS Excel 2010। तो the first question is match. आपको मैच करना है 12, यानी 12 को देखना है इतने एरे में से, और 1, 1 का मतलब है स्मॉल वैल्यू, माइनस वन का मतलब होता है कि लार्जर वैल्यूज, 0 का मतलब होता है एग्जैक्ट वैल्यूज, और 1 का मतलब होता है आपका स्मॉलर वैल्यूज। तो आपको स्मॉलर वैल्यूज देखनी है, 12 से छोटी कितनी वैल्यूज है। 12 से छोटी सिर्फ एक वैल्यू है 10, तो the correct answer will be 1, एक ही वैल्यू है। Which among the following ports is called as mouse port? इनमें से कौन से पोर्ट को माउस पोर्ट बोला जाता है? PS2। आपको मैं बता दूं, अच्छा वीडियोग्राफिक एरे में कितने होल्स थे? 15 होल्स थे। प्रिंटर्स के लिए, लाइन प्रिंटर्स के लिए कौन सा था? पैरेलल पोर्ट था। और माउस के लिए क्या है? PS2 पोर्ट है, तो याद रखेंगे। Next question is which one of the following folders is used to store deleted emails? इनमें से कौन सा फोल्डर है जो डिलीटेड ईमेल्स को भी रीस्टोर करने के लिए काम आता है? तो जितने भी आपके डिलीटेड ईमेल्स हैं वो सारे कहाँ जाते हैं? ट्रैश में जाते हैं, तो ऑब्वियसली ट्रैश से ही आप रीस्टोर कर सकते हो। Which of the following is not a LibreOffice software, LibreOffice software suite program? इनमें से कौन सा लिब्रे ऑफिस का सॉफ्टवेयर का प्रोग्राम नहीं है? तो मैं आपको बता दूं, लिब्रे ऑफिस में इंप्रेस, राइटर, कैलकुलेटर सारे होते हैं, बट एक्सेल का नहीं होता। तो LibreOffice Excel LibreOffice software suite में नहीं मिलेगा। Dash was the first browser to display images online with, ये मैं आपको बता चुकी हूँ कौन सा सबसे पहला ब्राउजर था जिसने इमेजेस दिखाई थी टेक्स्ट के साथ, मतलब इमेजेस अलग से विंडोज में नहीं थी। जैसे आप अभी आ, कुछ भी सर्च करोगे तो इमेज का अलग ऑप्शन आता है, टेक्स्ट का अलग ऑप्शन आता है, हर चीज का अलग अलग आएगा। तो वो कौन सा ब्राउजर था जिसने टेक्स्ट के साथ ही इमेजेस दिखाई थी? वो सबसे पहला था मोज़ेक। तो मोज़ेक ने ही जो है टेक्स्ट के साथ साथ ही इमेजेस दिखाई थी, सेपरेट विंडो में नहीं दिखाई थी। Dash records everything you type on your PC. वापस से टाइप आ चुका है, यानी आप कुछ भी टाइप कर रहे हो, प्रेस कर रहे हो, कीज प्रेस कर रहे हो, तो वो आपको रिकॉर्ड कर रहे हैं। की लॉगर्स, ये क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड है, इसलिए मैं दोबारा इसको नहीं एक्सप्लेन कर रही हूँ। Dash is a networking device that filters network traffic. कौन सा डिवाइस है जो नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर कर देता है? ये क्वेश्चन रिपीट है। स्विच, अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया।
Dash displays a list of utility configure the system system and ये वापस से दे, आप देख रहे हो इसमें सारे सेकंड मार्च वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं कि कौन सा है जो इंस्टॉल करेगा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर भी। कंट्रोल पैनल बहुत सबसे पहला क्वेश्चन यही था। Which of the following shortcut key is used to select all the cells of current row? अगर आपको पूरी की पूरी रो को सिलेक्ट करना है तो आप क्या करते हो? शिफ्ट प्लस स्पेस बार। ये मैंने आपको करके भी दिखाया था एम एस एक्सेल में कि आपको एक पूरी रो आपको सेलेक्ट करनी है जितने भी उसमें सेल्स है सारे, तो आप क्या प्रेस करोगे? Shift plus space bar. Dash are a set of wires which carries a group of bits in parallel and has an associated control scheme. Wires का एक ग्रुप है जिसमें बिट्स होते हैं बिल्कुल पैरेलल और कंट्रोल स्कीम होती है, एक कम्युनिकेशन पाथ प्रोवाइड करता है ताकि कंप्यूटर सिस्टम में जो दो तीन चीजें आपने कनेक्ट कर रखी हैं, आपने कंप्यूटर सिस्टम में दो तीन डिवाइसेस कनेक्ट कर रखे हैं, तो वो आपस में कैसे कोऑर्डिनेट करेंगे। देखो बेसिकली आपसे क्या पूछ रहा है, मैं आपको मैं आप बता दूं, यहां से बिल्कुल क्लियर हो रहा है इसका आंसर। कंप्यूटर में आपने माउस भी कनेक्ट कर रखा है, आपने कीबोर्ड भी कनेक्ट कर रखा है, प्रिंटर भी कनेक्ट कर रखा है, तो आप कैसे कनेक्ट करते हो? ऑब्वियसली वायर को अटैच करते हो ना, तो वो वही बोल रहे हैं, उन पूरे वायर्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं? बसेस बोलते हैं। अलग अलग टाइप के बसेस होते हैं, USB universal serial bus, parallel ports, मतलब ये सारी क्या है, बसेस के अंदर ही आते हैं। तो बसेस हैं जो आप, जिससे आप सारी डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो, वायर्स का ही ग्रुप होता है। Which among the uh, which among the following type of computer is also known as notebook? Notebook किसको बोलते हैं? लैपटॉप को। ये मैं आपको समझा भी चुकी हूँ, लैपटॉप कंप्यूटर को नोटबुक्स भी बोला जाता है। Dash is the bit rate of available or consumed information capacity expressed typically in metric multiples of bits per second. यानी उपलब्ध या उपभोग की गई सूचना, जितनी इंफॉर्मेशन हमारे पास है या हम यूज कर रहे हैं, तो उसकी स्पीड को हम बिट दर यानी बिट्स पर सेकंड के हिसाब से जो हम बताते हैं वो होती क्या है, मतलब ये जो स्पीड है किस चीज की स्पीड है, ये होती है बैंड विड्थ की स्पीड, कि कितने बैंड आपके पास अवेलेबल है, कितनी इंफॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल है। Which of the following is a web browser created and developed by Microsoft? इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर जो है वो माइक्रोसॉफ्ट ने बना रखा है और डेवलप कर रखा है? एज, ऑब्वियसली एज है जो माइक्रोसॉफ्ट ने खुद बनाया है और डेवलप किया है। In M S Word 365 control plus E, देखो ये बहुत आसान है, कंट्रोल ई होता है अगर आपको सेंटर में किसी भी चीज को अलाइन करना हो, आप कुछ भी लिख रहे हो नॉर्मली वो लेफ्ट अलाइन पे होता है, तो लेफ्ट अलाइन करना हो तो कंट्रोल एल, राइट करना हो कंट्रोल आर, सेंटर में करना हो तो कंट्रोल ई, तो कंट्रोल ई होता है सेंटर अलाइन करने के लिए।
Crypto locker is a form of which of the following? Crypto locker किस टाइप का सॉफ्टवेयर है? क्रिप्टो लॉकर क्या है? रैंसमवेयर। आपकी ही इंफॉर्मेशन को आपको ही यूज करने से रोक देगा, आपसे ब्राइब ली जाएगी, आपसे रुपए लिए जाएंगे, उसके बाद ही आप उसको यूज कर सकते हो। तो क्रिप्टो लॉकर क्या है? Ransomware. Which among the following is not a magnetic storage? इनमें से कौन सा मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है? वापस से रिपीटेड क्वेश्चन है, पर अब की बार ऑप्शंस अलग है। फ्लॉपी ड्राइव मैग्नेटिक है, विंचेस्टर डिस्क मैग्नेटिक है, मैग्नेटिक टेप तो मैग्नेटिक हो गई, memory card is not a magnetic device और magnetic storage. Which among the following statements is correct? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Magnetic tape consist of horizontal rows called channels और ट्रैक्स, ये बिल्कुल ठीक है। कोई भी मैग्नेटिक टेप होगी ना, उसमें हॉरिजॉन्टल जो रोज हैं उनको आप बोलते हो चैनल्स और ट्रैक्स, और ये लर्न भी कर लेना, इसको सिर्फ एज ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, लर्न भी कर लेना, इसमें भी क्वेश्चन आ सकता है। There is no addressing in the magnetic tapes, यानी आपकी जो मैग्नेटिक टेप्स है उसमें कुछ भी एड्रेस नहीं कर सकते कि हर चीज का एक रेफरेंस होगा। अब magnetic tape consist of vertical columns called frames, जो रोज हैं उनको हम बोलते हैं चैनल्स या फिर ट्रैक्स, जो कॉलम्स हैं उनको बोला जाता है frames. Magnetic tape drivers are not suitable for storage of data that need to be accessed randomly. गलत, अगर आपको कोई डेटा रैंडमली उठाना है कहीं से तो आप उसके लिए मैग्नेटिक स्टोरेज का यूज नहीं कर सकते, बिल्कुल गलत है, आप यूज कर सकते हो। तो ये आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछ रहा था, तो option D is the incorrect statement and it will be the correct option. Dash holds address of the active memory location. जो एक्टिव मेमोरी है, जो अभी सक्रिय मेमोरी है जिसपे आप काम कर रहे हो, उसकी लोकेशन का एड्रेस किसके पास होता है? Memory address register. Instruction register में क्या होगा? जो इंस्ट्रक्शन आपने लास्ट फैच किया होगा वो होगा। Consider the following statements regarding line spacing of a paragraph. Paragraph में लाइंस हैं तो इन लाइंस में कितना कितना स्पेस होना चाहिए, तो उसके रिगार्डिंग कुछ लाइंस हैं। सबसे पहला, line spacing determines the amount of vertical space. बिल्कुल कि लाइन स्पेसिंग का मतलब है वर्टिकल स्पेस कितना होगा, ये बिल्कुल ठीक है। Line spacing determines the amount of diagonal space, वो बोल रहे हैं डायगोनल स्पेस कितना होगा, ये बिल्कुल गलत है। डायगोनल स्पेस ये बिल्कुल गलत है। जो लाइन स्पेसिंग है वो वर्टिकल स्पेस देखती है, तो ओनली पी इज करेक्ट. आपसे करेक्ट स्टेटमेंट ही पूछ रखी है, तो only P is the correct statement. Which among the following statement is incorrect for input devices? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? The first is input devices help computer in receiving data. Input devices receive करने में काम करती हैं, बिल्कुल ठीक है। Input devices are also called as peripheral device. नहीं, पेरिफेरल डिवाइसेस होती हैं extra devices, side line devices जो आपकी बस एक्स्ट्रा हेल्प करती हैं, तो इनपुट डिवाइसेस को पेरिफेरल डिवाइसेस नहीं बोला जाता।
OMR is an input device, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ऑप्टिकल मार्क रीडर मैग्नेटिक इंक को रीड करने के काम आता है। Input devices accept user data, ये भी बिल्कुल ठीक है, इनपुट डिवाइसेस हमारा डेटा के, हमारे डेटा को एक्सेप्ट करती हैं। तो गाइज ये थे आपके cgl 2022 के मेंस के सारे क्वेश्चंस। आई होप पढ़ के आपको एकदम नए नहीं लगे होंगे। हमने क्लासेस में सारे क्वेश्चंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसी के साथ आपको अगर वीडियोस की पीडीएफ जो चाहिए होगी, आप उसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल @rbe_s के नेम से आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। सारी वीडियोस के अपडेट्स, सारी पीडीएफ्स आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दी जाएंगी। इसी के साथ आपका कंप्लीट जनरल अवेयरनेस का जो कोर्स है वो हमारे पास हमारे ऐप पर अवेलेबल है, बहुत रीजनेबल प्राइस 799 में, वो भी 8 मंथ्स की वैलिडिटी, जिसमें आ, सचिन सर, शिवम सर और मैं तीनों के जो कोर्सेज हैं वो सारे अवेलेबल हैं आपके पास, सारी पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी। इसी के साथ अगर आपको सिर्फ जीएस पे फोकस नहीं करके आपको मेन सारे सब्जेक्ट्स पे फोकस करना है, मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग पे भी, तो आप हमारा सबसे रिकमेंडेड बैच, जिसका रिजल्ट आप ऑलरेडी देख चुके हैं आपकी बार एग्जाम्स में, ऑफिसर बैच में एनरोल कर सकते हैं। ये आप कह सकते हो कि ऑलराउंडर बैच है, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स की videos, pre recorded sessions, mock test, आपके प्रैक्टिस सेशन सारे अपलोड होंगे, तो आप हमारे ऑफिसर बैच में भी एनरोल कर सकते हैं। इसी के साथ आ, हर सब्जेक्ट का अलग हमारी rbe एप्लीकेशन पे आपको कोर्स मिल जाएगा, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एनरोल कर सकते हैं। जैसे आ, आप देख रहे हैं ये जीएस का बैच है हमारा, जीके का बैच है, जीए का, जिसमें अभी मैंने आपको ये बताया मैथ्स का द्रोणाचार्य बैच है, मैथ्स का, रीजनिंग का शुभम सर का ही कोर्स है और इंग्लिश का अमन, अमन सर का बैच है। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एनरोल कर सकते हैं। तो गाइज ये थी आज की वीडियो, मैं उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ हम मिलेंगे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए good bye and have a good day.